कि चार राज्यों में जो विधानसभा चुनाव के नतीजे हैं, उनका काउंटडाउन अब शुरू हो गया है। कल सुबह Madhya Pradesh, Rajasthan, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के नतीजे जो हैं वो घोषित होंगे। मतगणना आठ बजे से शुरू होगी। वहीं मिजोरम में अब तीन दिसंबर की जगह चार दिसंबर को मतगणना होगी। सभी राज्यों के एग्जिट पोल भी आ चुके हैं। एनडीटीवी पोल ऑफ पोल्स के मुताबिक Rajasthan 104 के साथ BJP को बहुमत यहां पर मिलता हुआ दिख रहा है। कांग्रेस को पिचासी सीटें यहां पर मिल सकती हैं। वहीं Madhya Pradesh में 124 के साथ BJP को बहुमत मिल सकता है। कांग्रेस को 102 सीटें यहां पर हासिल हो सकती हैं। छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहां पर एग्जिट पोल कांग्रेस के पक्ष में नजर आ रहे हैं। उनचास के साथ कांग्रेस को बहुमत यहां पर मिल सकता है और BJP अड़तीस सीटों पर रह सकती है। उधर तेलंगाना में भी एक बड़े बदलाव की तरफ एग्जिट पोल इशारा कर रहे हैं। यहाँ पर बासठ के साथ कांग्रेस को बहुमत मिल सकता है और बीआरएस को चवालीस सीटों पर ही संतोष करना पड़ सकता है। मिजोरम की बात करें तो यहाँ पर एनएफ एम एमएनएफ को चौदह, जेडपीएम को सत्रह और कांग्रेस को सात सीटें मिल सकती हैं। तो Madhya Pradesh में हवा का रुख कैसा है ये बता रहे हैं हमारे सहयोगी Anurag Dwary.
देखिए, Madhya Pradesh में चाहे कांग्रेस हो या BJP, दोनों बहुमत को लेकर आश्वस्त हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पहले भी कहा था और वापस से वो दोहरा रहे हैं कि BJP ही सत्ता में वापसी करेगी और बड़े मार्जिन के साथ, ज़्यादा बहुमत के साथ। वहीं जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं कमलनाथ, उनका भी कहना है कि भले ही कुछ जो एग्जिट पोल की एजेंसियां हैं उन्होंने BJP को बढ़त दिलाई है, लेकिन कांग्रेस सत्ता में वापसी करेगी। कर कल देर रात जो पार्टी प्रमुख हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उनकी और वरिष्ठ कांग्रेस नेताओं की एक वर्चुअल मीटिंग भी हुई है और इसमें अपने सारे कार्यकर्ताओं से कहा गया है कि वो सजग रहें और बड़ी तादाद में वो लोग वैसे भी पोलिंग स्टेशन के बाहर जमा है इस कड़कड़ाती ठंड में भी। तो Madhya Pradesh में लगभग त्रिस्तरीय सुरक्षा में जो जितने भी काउंटिंग सेंटर्स हैं उसमें उसमें उनमें मतों की गणना होगी। इस बार तीन लाख से ज़्यादा सरकारी कर्मचारियों ने और लगभग साठ पैंसठ हज़ार जो कुछ अस्सी साल की उम्र के वरिष्ठ नागरिक हैं उन्होंने भी घर से वोटिंग की सुविधा ली है और जो दिव्यांग हैं उन्होंने भी लगभग बारह हज़ार के आसपास जिनकी तादाद है उन्होंने भी घर से वोट डाला है। जो पोस्टल बैलेट है उनके लिए लगभग छः सौ से ज़्यादा टेबल लगाए गए हैं और जो पाँच करोड़ से ज़्यादा मतदाता हैं जो लगभग ढाई हज़ार उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे, उन्होंने जो ईवीएम से वोटिंग की है उसके लिए भी साढ़े चार हज़ार के लगभग टेबल बनाए गए हैं। जो मतों की गिनती है वो सबसे ज़्यादा राउंड अगर आप देखें तो आदिवासी बहुल झाबुआ में लगभग 26 राउंड होंगे, जबकि सेवड़ा में मात्र 12 राउंड। तो उम्मीद करते हैं कि 12 बजे के आसपास जो रुझान होंगे वो पक्के होंगे, लेकिन इसके मद्देनज़र दोनों राजनीतिक दलों ने पूरी तैयारी कर रखी है, उनके कार्यकर्ता पोलिंग स्टेशन पर डटे हुए हैं और दोनों के अपने दावे यही हैं कि को वो BJP कह रही है वो बहुमत से सत्ता में वापसी करेगी, वहीं कांग्रेस का कहना है कि उसको बहुमत हासिल होगा और सारे जो पूर्वानुमान, जो सारे पूर्वानुमान हैं वो धराशायी हो जाएंगे। देखना दिलचस्प होगा कि नतीजों के दिन यानी कल क्या होता है।
तो नतीजों के दिन क्या होता है ये देखना दिलचस्प होगा, लेकिन जिस तरह एग्जिट पोल इशारा कर रहे हैं वैसे तमाम जो बदलाव हैं वो यहाँ पर नजर आना शुरू हो रहे हैं धीरे धीरे। अब तेलंगाना में क्या हाल है ये भी आप देखिए। इस बार बीआरएस और कांग्रेस के बीच ज़बरदस्त यहाँ पर टक्कर देखने को मिली है। हालांकि ज़्यादातर एग्जिट पोल यहाँ पर कांग्रेस की सरकार बनने का अनुमान जो है वो जता रहे हैं। उमा सुधीर की रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
लग रहा है कि बहुत ही एक्साइटिंग संडे होगा तेलंगाना के लिए, खासकर इसलिए भी कि अब तक भी बीआरएस, केसीआर और केटीआर कह रहे हैं कि हमारे नंबर्स 70 से कम नहीं होंगे, 70 से 80 के बीच ही रहेंगे। दूसरी ओर अगर आप देखें तो सब एग्जिट पोल्स ने कहा है या बहुत सारे एग्जिट पोल्स ने कहा है कि उनको कांग्रेस की तरफ ही हवा चल रही है और उनको मेजॉरिटी मिलने की पूरी उम्मीद है। कांग्रेस की तरफ से वो लोग प्रिपरेशन तो कर रहे हैं कि हमारे मुख्यमंत्री बनेंगे और बहुत सारे कांग्रेस के कैंडिडेट्स भी हैं। रेवंत रेड्डी के घर अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग पहुंचे हुए हैं गुलदस्तों के साथ और शॉल के साथ और बाकी गिफ्ट्स के साथ, ताकि एक गुडविल वो एस्टैब्लिश कर सके, क्योंकि वो रेवंत रेड्डी को ही फ्रंट रनर मुख्यमंत्री देख रहे हैं। दूसरी तरफ बहुत सारे मुख्यमंत्री कैंडिडेट्स भी हैं, लेकिन कांग्रेस को ये चिंता भी है कि अगर वो मैजिक फिगर के आसपास रहते हैं, बासठ रहते हैं या फिर साठ से दो या तीन कम, फिर भी उनको लग रहा है कि शायद रिजॉर्ट पॉलिटिक्स हो जाएगा, क्योंकि अपने विधायकों को तब प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता उनको दिखेगी। तीसरी तरफ भाजपा खुश होगी अगर वो डबल डिजिट्स में चली जाएगी, पंद्रह तक आएंगे तो बहुत ही खुश हो जाएंगे, लेकिन अगर सिंगल डिजिट्स में होते हैं तो भाजपा में भी कुछ रम्बलिंग शुरू हो जाएंगी। ये सवाल उठाते हुए कि कुछ लीडर जो बाहर से भाजपा में आए हैं और उनकी वजह से समझा जाता है कि बंडी संजय को भाजपा के अध्यक्ष के पद से निकाला गया, वो सवाल भी फिर से उठाए जाएंगे।